नमस्कार, welcome to gk prince academy. तो हम लोग देख रहे थे टेस्ट सीरीज, जिसका नौ टेस्ट सीरीज हो चुका है। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में दसवीं टेस्ट सीरीज का, जो कि ग्रामीण विकास से संबंधित है और इसमें पच्चीस प्लस क्वेश्चन है, ठीक है। जीएस और हिंदी का भी स्टार्ट किया हुआ है, उसका भी प्रैक्टिस सेट चल रहा है, तो आप लोग उसको भी देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि Rukmani Publication बुक है, बुक अच्छी मानी जाती है, ठीक है। तो उससे ये क्वेश्चन जितने भी दिए गए हैं प्रैक्टिस सेट में, वो सारे हम आज देखने वाले हैं। तो इसमें आज हम स्टार्ट करेंगे, देखेंगे आ, कोई practice set series number ten gramin vikas। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और अगर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय प्रशासन का जो है मेरुदंड किसे माना जाता है, किसे कहा जाता है? मेयर, विकास अधिकारी, जिला कलेक्टर या फिर तहसीलदार को। तो अगर हम बात करेंगे भारतीय प्रशासन का मेरुदंड तो जिला कलेक्टर को माना जाता है। आंसर इसका सी पार्ट से हो जाएगा, जिला कलेक्टर, ठीक है। संघ लोक सेवा आयोग जो भारतीय संविधान द्वारा स्थापित एक संवैधानिक निकाय होता है और यह भारत सरकार के लोक से, लोक सेवा के पदाधिकारियों की नियुक्ति के लिए जो है परीक्षाओं का संचालन करती है। संविधान के भाग चौदह में जो है अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह से लेकर तीन सौ तेईस तक जो है संघ लोक सेवा आयोग और राज्यों के लिए राज्य लोक सेवा आयोग का गठन का प्रावधान भी है, ठीक है। यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति जो है वह राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और इनका कार्यकाल जो होता है वो छः ईयर होता है या फिर छः वर्ष होता है या फिर पैंसठ वर्ष की उम्र तक रहता है, ठीक है। छः साल या फिर पैंसठ वर्ष जो भी जब पहले हो। सर्वोच्च रैंकिंग सिविल सेवा गणतंत्र भारत के मंत्रिमंडल सचिवालय का प्रमुख होता है जो कि कैबिनेट सचिव कहलाता है। सिविल सेवकों की जिम्मेदारी भारत के प्रशासन को प्रभावी ढंग से और कुशलतापूर्वक चलाने की होती है। नई अखिल भारतीय सेवाओं के गठन के लिए राज्यसभा को जो है विशेष अधिकार अनुच्छेद तीन सौ बारह के तहत उपबंध है या दिया गया है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में दो फसली सिंचित कृषि ज्योति की अधिकतम सीमा कितनी होती है ये बताना। तो दो फसली सिंचाई कृषि ज्योति की अधिकतम सीमा जो होती है वो seven point three zero hectare होती है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? कृषि है, ठीक है। और कृषि जो है पूरे भारत की मुख्य आधार है। इसके बाद अगर उच्च पैदावार वाले बीजों को प्रयोग जो है उर्वरकों का अधिक उपलब्धता और सिंचाई के अधिक इस्तेमाल से क्या होता है, उत्तर प्रदेश खाद्यान्न का जो है सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सिंचाई जो है नलकूप द्वारा किया जाता है, नलकूप द्वारा, ठीक है। लगभग सत्तर दशमलव आठ परसेंट नलकूपों द्वारा सिंचाई की जाती है उत्तर प्रदेश के अंतर्गत। नहरों द्वारा सिंचाई जो है राज्य के पश्चिमी भाग में ज़्यादा की जाती है, जो कुल सिंचाई क्षमता का बीस दशमलव नौ परसेंट है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश में कुल कृषि योग्य भूमि का सिंचित भाग का लगभग तिहत्तर परसेंट है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो देश में सर्वाधिक नलकूप पंप सेट जो है वो तमिलनाडु में पाए जाते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा अगर पंप सेट नलकूप वाले तो कहाँ पर पाए जाते हैं? तमिलनाडु राज्य में पाया जाता है। और उस स्थान पर इस मामले में जो है महाराष्ट्र का स्थान दूसरा आता है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश के बारे में तो नलकूपों की सबसे अधिक संख्या कहाँ पर है? तो नलकूपों की सबसे अधिक संख्या अगर आएगी तो उत्तर प्रदेश में ही आएगा, ठीक है। इसके बाद प्राचीन कालीन जो कुल कुछ कुछ सिंचाइयाँ पद्धति थी, जैसे बेड़ी, रहट, ढेकुली आदि से प्राचीन काल में सिंचाई की जाती थी। तो ये बातें हो गई सिंचाई से संबंधित। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। एकीकृत धान विकास कार्यक्रम का प्रारंभ कब किया गया था ये बताना। तो एकीकृत धान विकास का कार्यक्रम का प्रारंभ जो है सन 2010 और 11 में प्रारंभ किया गया था। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब अगर बात करें तो भारत में चावल का प्रथम प्रमाण कहाँ से मिला है? तो वो कोल्डिहवा से प्राप्त होता होता है। भारत का जो है भारत में प्रथम चावल के प्रमाण कोल्डिहवा, ठीक है। कोल्डिहवा कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के वेलन नदी घाटी के क्षेत्र में जो है स्थित है, वेलन नदी, ठीक है। चावल का जन्मभूमि की बात करेंगे तो चीन को जन्मभूमि माना जाता है चावल का, ठीक है। एकीकृत धान विकास कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था? चावल के उत्पादन के लिए आवश्यक सभी स्तरों पर प्रयास करना और इसके अंतर्गत जो है उत्पादन के अवरोधों को पहचान करना तथा उसे दूर करने का उपाय करना, यह इसका मुख्य उद्देश्य था। अगला प्रश्न देखते हैं, दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय कार्यक्रम किसके साथ जुड़ा हुआ है? तो देखिए दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय कार्यक्रम जो है ऑप्शन दिया गया है बंधुआ मजदूरों की मुक्ति से, भारत में सांस्कृतिक क्रांति से, कपड़ा मजदूरों की मांगों से, गरीबों के उत्थान से संबंधित आदि। इसमें बताना है कि किससे जुड़ा हुआ है दीनदयाल उपाध्याय कार्यक्रम, तो ये गरीबों के उत्थान कार्यक्रम से संबंधित जुड़ा हुआ है। आंसर इसका डी पार्ट से ही हो जाएगा, ठीक है। अब दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना कब शुरुआत किया गया? तो 25 सितंबर 25 सितंबर 2014 को जो है स्टार्ट किया गया था, ठीक है, दीनदयाल उपाध्याय कार्यक्रम। इसके बाद अगर हम देखें तो इस योजना का उद्देश्य कौशल विकास और अन्य उपायों के माध्यम से आजीविका के अवसरों में वृद्धि कर शहरी और ग्रामीण गरीबी को जो है कम करना इसका मेन उद्देश्य रहा है। तो ये हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य ग्राम विकास संस्थान कहाँ स्थापित है ये बताना। तो राज्य ग्राम विकास संस्था जो है ये लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में विस्थापित है, ठीक है। लखनऊ जो है गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। वर्ष उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। तदुपरांत जो है ग्राम विकास विभाग की स्थापना हुई। ग्राम विकास विभाग द्वारा जो है केंद्र और राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित विभिन्न योजनाएं संचालित किए जा रहे हैं। ग्राम विकास योजनाओं में पंचायती राज संस्थाओं की जो भागीदारी प्राप्त की जा रही है। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो है योजनाओं का लाभ निचले स्तर पहुँचाने के लिए इसका प्रयास किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना प्रधानमंत्री जन धन योजना का नारा क्या है ये बताना है, ठीक है। तो प्रधानमंत्री जन धन योजना का नारा क्या है ये बताना है। तो मेरा खाता संपूर्ण सुरक्षा, मेरा देश मेरा खाता, एक परिवार एक खाता, मेरा खाता भाग्य विधाता। तो अगर हम बात करेंगे प्रधानमंत्री जन धन योजना का नारा तो मेरा खाता भाग्य विधाता उसका नारा है, ठीक है। आंसर इसका सी डी पार्ट से हो जाएगा।
प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत कब किया गया था? तो ये घोषणा जब किया गया था 15 अगस्त 2014 को किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, 15 अगस्त 2014 को, ठीक है। और 28 अगस्त 28 अगस्त 2014 से जो है ये प्रारंभ हो गया था पूरे भारत में, ठीक है। 28 अगस्त 2014 से प्रारंभ हो गया था पूरे भारत में, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या था इस योजना का? तो बैंकिंग अथवा बचत, जमा खाता, प्रेषण, ऋण, बीमा, पेंशन आदि जो है वित्तीय सेवाओं को प्रभावी ढंग से सभी तक पहुंचना। इस इस योजना के उद्घाटन के दिन जो है डेढ़ करोड़ खाते खोले गए थे, ठीक है। तो ये कुछ बातें हो गई। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। रामगंगा नहर जो है निचली रामगंगा नहर प्रणाली का गठन कब किया गया ये बताना। तो रामगंगा नहर प्रणाली का गठन की बात करेंगे, देखिए उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ पचासी या उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार एक। तो रामगंगा नहर का प्रणाली का गठन जो उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था, आंसर इसका बी पार्ट सी हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है। और यह नहर बनकर कब तैयार हुआ? उन्नीस सौ चौहत्तर में, ये भी याद रखना, उन्नीस सौ चौहत्तर में बनकर तैयार होगा। इस नहर की लंबाई कितनी है? तो तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर लंबाई है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो इससे जो है सत्रह दशमलव जीरो पाँच लाख एकड़ भूमि की जो है सिंचाई होती है। और इससे उत्तराखंड व उत्तर प्रदेश के ज़िलों की बात करेंगे तो बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर आदि ज़िलों में जो लगभग सत्रह लाख एकड़ भूमि को जो सिंचाई की जाती है। इसके बाद रामगंगा नहर जो उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले में कालागढ़ नामक स्थान पर रामगंगा नदी पर बना हुआ है। तो ये चीज़ें हो गई। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में हिंदी के बाद किस भाषा को जो है बोलने वाले लोगों की संख्या सबसे अधिक है? सबसे ज़्यादा हिंदी बोली जाती है। इसके बाद अगर बोलने वाली कोई भाषा की संख्या है तो वह है बंगला भाषा, ठीक है। बंगला भाषा दूसरे नंबर पर भारत में बोलने में, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार जो सत्तावन परसेंट भारतीय आबादी जो है हिंदी जानती है, बोलती है, ठीक है। और तैंतालीस दशमलव सिक्स थ्री परसेंट भारतीयों ने जो हिंदी को अपनी मातृभाषा या मूल भाषा घोषित कर दिया है। 2011 की जनगणना के अनुसार जो हिंदी बोलने वालों की संख्या तैंतालीस दशमलव सिक्स थ्री परसेंट है, जबकि बंगला जो है आठ दशमलव तीन परसेंट लोग बोलते हैं। तीसरे स्थान पर कौन सी भाषा आती है? वो है मराठी, ठीक है। तीसरे स्थान पर मराठी भाषा आती है जो सात दशमलव जीरो नौ परसेंट लोग बोलते हैं। तो इस तरीके से भाषा हुई। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन किसका है बताना है, ठीक है। तो यह जो कथन कहा था बहुत फेमस अरस्तु जी ने कहा था। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अरस्तु कौन था? तो एक यूनानी दार्शनिक था, यूनानी दार्शनिक था अरस्तु, ठीक है। अरस्तु ने भौतिकी, आध्यात्म, कविता, नाटक, संगीत, तर्कशास्त्र, राजनीति शास्त्र, जीव विज्ञान सहित कई विषयों पर रचना की थी। अरस्तु जो है प्लेटो के शिष्य व सिकंदर का गुरु था, ठीक है।
प्लेटो जो है सुकरात और अरस्तु पश्चिम दर्, पश्चिमी दर्शन शास्त्र के सबसे महान दार्शनिकों में से एक थे। अरस्तु का राजनीति पर प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है? पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स किस किसने लिखा है? तो अरस्तु ने लिखा है। इसके बाद अरस्तु के प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम है पेरिम्पोइतिकेस, इसके अरस्तु के प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हो गई। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। मिर्जापुर किसके लिए प्रसिद्ध है? मिर्जापुर, ठीक है, कालीन भैया वाला मिर्जापुर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये जो है कजरी के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। आंसर इसका ए पार्ट से हो जाएगा कजरी। मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में एक जिला है। मिर्जापुर जो है विंध्याचल धाम प्रमुख हिंदू तीर्थ स्थलों में से एक है। यहाँ सीताकुंड, लाल भैरव मंदिर भी है। मिर्जापुर जो है कालीन और ब्रासवेयर उद्योगों के लिए जाना जाता है। मिर्जापुर जो है अपनी स्थानीय लोक संस्कृति है, कुछ लोकप्रिय लोक संस्कृति है, कुछ लोकप्रिय लोकगीतियों शैलियों में कजली, बिराह, लाचारी, लावड़ी, बेलवारिया आदि आते हैं, ठीक है। पुराणों में मिर्जापुर को गिरिजापुर कहा गया है। मुगल काल में यह मिर्जापुर के नाम से जाना लगेगा, जाना जाने लगा, तब से मिर्जापुर है। आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा मिर्जापुर। धुरिया लोक नृत्य है, किस क्षेत्र का लोक नृत्य धुरिया? तो ये बुंदेलखंडों का लोक नृत्य क्षेत्र का है। तो आंसर इसका बी पार्ट से हो जाएगा बुंदेलखंड। बुंदेलखंड के प्रजापति यानी कि कुम्हार लोग इस नृत्य के स्त्री वेश धारण करके करते हैं, ठीक है। ख्याल नृत्य जो है पुत्र जन्मोत्सव पर बुंदेलखंड में किया जाता है और इसमें रंगीन कागज एवं बांस की सहायता से मंदिर बनाकर फिर उसे सिर पर रखकर नृत्य किया जाता है। रास नृत्य जो है ब्रज में रासलीला के दौरान किया जाता है। झूला नृत्य भी ब्रज क्षेत्र श्रावण में विशेषकर मनाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हो गया। अगला क्वेश्चन देते हैं। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज कहाँ पर स्थित है? तो ये लखनऊ में स्थित है। आंसर इसका डी पार्ट से हो जाएगा लखनऊ, ठीक है। और यह एक आवासीय स्पोर्ट्स कॉलेज है कॉलेज है। इस कॉलेज में फुटबॉल, हॉकी, कुश्ती, एथलेटिक्स, बैडमिंटन, तैराकी, कबड्डी खेलों का प्रशिक्षण दिया जाता है। और यह उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा सिक्स से ट्वेल्थ तक शिक्षण व्यवस्था भी की गई यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद का गठन कब किया गया था? तो उत्तर प्रदेश में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का गठन कब किया गया था ये बताना है। तो इसका आंसर डी सी पार्ट हो जाएगा 1975 में, ठीक है। और भारत सरकार का विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनपद के राजस्व संग्रहण का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? तो राजस्व संग्रहण का सर्वोच्च अधिकारी की बात करेंगे तो हो जाएगा जिलाधिकारी, ठीक है। आंसर इसका बी पार्ट से हो जाएगा जिलाधिकारी। जिला राजस्व अधिकारी जिला में राजस्व प्रशासन का उच्चतम अधिकारी होता है। राजस्व मामलों में वो विभागीय आयुक्त और वित्तीय आयुक्त राज्य के माध्यम के माध्यम से जो सरकार के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक है।
तो आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, आगे बढ़ते हैं। भारत में भूमि सुधार किस कार्यक्रम को सर्वाधिक सफल कहा जा सकता है? तो भारत में भूमि सुधार के कार्यक्रम को सर्वाधिक अगर सफल की बात करेंगे तो मध्यस्थों यानी कि जमींदारों का उन्मूलन जो सबसे सफलता कार्यक्रम चलाया गया था, जो कि सफल कहा जा सकता है, और यह 1950 में बनाकर इसका उन्मूलन किया गया था। जमींदारी प्रथा भारत में मुगल काल एवं ब्रिटिश काल ने जो है प्रचलित एक राजनीतिक सामाजिक प्रथा थी। जमींदारी उन्मूलन से जो है कृषक एवं राज्य के बीच पुनः सीधा संबंध स्थापित हो गया था। तो ये बातें हो गई। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के बारे में कौन सा कथन असत्य है, यानी कि कौन सा कथन गलत है? तो अगर हम इसके डी पार्ट की बात करेंगे, ठीक है, यह योजना अभी भी शत प्रतिशत केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित है, तो इसी ही गलत है। ठीक है, अब यह योजना केंद्र सरकार द्वारा शत प्रतिशत वित्त पोषित नहीं है। केंद्र सरकार इसमें साठ परसेंट और राज्य सरकार इसमें चालीस परसेंट खर्च करती है। ठीक है, जबकि पूर्वोत्तर यानी कि उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में केंद्र और राज्य का नब्बे और दस परसेंट खर्च आ जाता है। भारत सरकार ने पच्चीस दिसंबर दो हज़ार, पच्चीस दिसंबर दो हज़ार को यह योजना स्टार्ट किया था। ठीक है, और इस योजना का मुख्य उद्देश्य रहा था ग्रामीण इलाकों में को बारहमासी सड़कों से जोड़ना, ग्रामीण इलाकों में 500 या इससे अधिक आबादी वाले क्षेत्रों को मुख्य सड़क से जोड़ना, पहाड़ी और रेगिस्तानी क्षेत्रों में 250 आबादी वाले को ये लक्ष्य रखा गया था। ठीक, जम्मू कश्मीर में केंद्र सरकार और जम्मू कश्मीर और लद्दाख में केंद्र सरकार इसमें हंड्रेड परसेंट खर्चा वहन करती है, खर्च करती है। तो इस तरीके से कुछ बातें हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निर्मल भारत अभियान का संबंध किससे है ये बताना है। चलिए बताइए, निर्मल भारत का अभियान किससे संबंध है? तो निर्मल भारत का अभियान जो है ये संबंध है गांव में स्वच्छ शौचालय एवं स्वच्छ वातावरण के विकास से। ठीक है, तो आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट, स्वच्छ शौचालय एवं वातावरण के विकास से संबंधित है। शुरुआत कब किया गया था निर्मल भारत अभियान? तो ये शुरुआत किया गया था एक अप्रैल 2012। ठीक है, एक अप्रैल 2012 से शुरुआत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रंगराजन समिति के अनुसार भारत में कितने परसेंट जनसंख्या जो है निर्धनता के ऊपर रही थी ये बताना। तो रंगराजन समिति के अनुसार भारत में जो है अड़सठ दशमलव पाँच आठ परसेंट जनसंख्या निर्धनता के ऊपर रही थी। ठीक है, तो आंसर इसका ये पार्ट से हो जाएगा। भारत में निर्धनता रेखा का निर्धारण जो है पोषण के आधार पर किया जाता है। पोषण का आधार जो है कैलोरी को माना गया है। निर्धनता के लिए उन्नीस सौ नवासी में पहली बार लकड़ा वाला समिति का गठन किया गया था और लकड़ा वाला समिति ने जो है गाँव में चौबीस सौ कैलोरी प्रतिदिन और शहरों में इक्कीस सौ कैलोरी प्रतिदिन से यदि कम कैलोरी प्राप्त होता है तो उसे गरीब माना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम कब पारित किया गया? तो जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम की बात करेंगे तो यह अभी हमने बताया 1950 में इसको पारित किया गया था। आंसर ये पार्ट सही हो जाएगा 1950। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कुल वन क्षेत्र कितना है? तो भारत में कुल वन क्षेत्र की बात करेंगे तो इसमें से कोई नहीं है, यानी कि इसमें से डी पार्ट सही हो जाएगा। इसमें आप कितना है तो कुल वन क्षेत्र जो है वो सात लाख सात लाख एक हज़ार छः सौ तिहत्तर है, ठीक है, सात लाख एक हज़ार छः सौ तिहत्तर है वर्ग किलोमीटर है, इतना है, ठीक है। अब इसमें देखिए ऑप्शन में कोई नहीं दिया गया था, तो इस तरीके से ऑप्शन इसमें उपयुक्त में से कोई नहीं होगा। और जो कि भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव तीन चार परसेंट था, ठीक है। ये कब है, 2015 की रिपोर्ट बताया जा रहा है इसमें, ठीक है। अब अगर हम 2019 की रिपोर्ट की बात करेंगे तो भारत में जो है कितना है, तो आठ लाख सात हज़ार दो सौ छिहत्तर है उन्नीस के रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। और उन्नीस के रिपोर्ट के अनुसार परसेंटेज में बात करेंगे तो भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव पाँच छः परसेंट है। तो ये आपको याद रखना है, दोनों बातें अलग अलग हैं, ठीक है। कुछ बातें हो गया, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार कौन सी प्रणाली श्रेयस्कर है, ये बताना है। तो अगर हम बात करेंगे इसके आंसर की तो आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट, ड्रिप प्रणाली। ड्रिप प्रणाली सर्वोत्तम उचित सबसे अच्छा है सिंचाई में जल प्रयोग को किसी कुशल मितव्ययी के आधार पर अगर देखा जाए तो, ठीक है। और इसकी खोज किसने किया था इस विधि का, इजराइल ने किया था। इस विधि के प्रयोग से जो है पैंतीस सौ पैंतीस से लेकर पचहत्तर परसेंट पानी की बचत होती है, ठीक है। और अगर हम बात करें तो इस पानी इसके इससे पानी सीधे जड़ों तक पहुंचता है। सिंचाई की ये विधि जो ऊसर, रेतीली मृदा और बागों के लिए अत्यंत उपयोगी होती है, ठीक है। सिंचाई में जो है जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार अगर हम बात करें तो ड्रिप प्रणाली जो है बहुत उच्चतम विधि है। ड्रिप सिंचाई का विशेष विधि है और इस जिसमें पानी और खाद की बचत होती है। इस विधि में जो है पानी के पौधों को जड़ों पर बूंद बूंद करके टपकाया जाता है, ठीक है, और इसे ही टपक सिंचाई भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत सामान्य श्रेणी लाभार्थियों के लिए उपलब्ध है इकाई लागत परसेंटेज एवं अधिकतम आर्थिक सहायता यानी कि सब्सिडी धनराशि क्या है ये बताना है। तो अगर इस योजना के तहत अगर हम बात करेंगे तो अधिकतम सब्सिडी जो है पच्चीस परसेंट या फिर सात साढ़े सात हज़ार रुपया। आंसर इसका ए पार्ट से हो जाएगा, ठीक है। और यह योजना कब शुरुआत किया गया था, उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरुआत किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की आबादी क्या थी? तो जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की आबादी थी लगभग 200 मिलियन, ठीक है, यानी कि लगभग 20 करोड़। ये यानी कि एग्जैक्ट की बात करेंगे तो 19 करोड़ अट्ठानबे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस जनसंख्या थी। और यह भारत में अगर बात करेंगे तो 16.5% का योगदान रखती है, साढ़े सोलह परसेंट का योगदान भारत की सापेक्ष रखती है, ठीक है। उत्तर प्रदेश जनघनत्व की बात करेंगे तो आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर आता है। लिंगानुपात की बात करेंगे तो 912 है उत्तर प्रदेश का जो, और राष्ट्रीय अनुपात है 943, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सी कंपनी उत्तर प्रदेश के विनिर्माण सेटअप नहीं है, ये बताना है। तो अगर इसमें बात करेंगे तो स्कॉट्स जो है ये कंपनी जो है उत्तर प्रदेश में विनिर्माण सेटअप नहीं है। बाकी यामाहा, होंडा, टाटा मोटर्स जो है उत्तर प्रदेश में विनिर्माण कंपनी। यामा की जो है ग्रेटर नोएडा में है, होंडा की भी ग्रेटर नोएडा में है, व टाटा मोटर्स की लखनऊ में जो है विनिर्माण कार्य कार्यरत है इकाई, ठीक है। जबकि स्कॉट्स की विनिर्माण इकाई महाराष्ट्र में स्थापित है। स्कॉट्स कंपनी का उत्तर प्रदेश में कोई भी निर्माण सेटअप नहीं है। स्कॉट कंपनी 1948 में जो है हरप्रसाद नंदा ने ट्रैक्टर की कृषि और औजार बनाने के लिए स्कॉट्स एग्रीकल्चर मशीन लिमिटेड की स्थापना की थी। इसका मुख्यालय की बात करेंगे तो फरीदाबाद हरियाणा में स्थित है। इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के उस लोक संगीत का नाम बताएं जो मानसूनों के महीनों में गाया जाता है और विरह के भाव को दर्शाता है। तो अगर इसके आंसर की बात करेंगे तो वो हो जाएगा कजरी, ठीक है। सी पार्ट इसका आंसर हो जाएगा कजरी, सही है। इसमें कजरी जो है पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध लोक संगीत है जो मानसूनों के महीनों में गाया जाता है। कजरी गीतों में जो है विरह के भाव का अथवा वर्षा ऋतु का तथा राधा कृष्ण की लीलाओं का वर्णन मिलता है। यह मुख्यतः जो है वाराणसी और मिर्जापुर क्षेत्रों में प्रसिद्ध है। कजरी अर्धशास्त्रीय गायन की विधि के रूप में भी विकसित हुआ है। कजरी में जो है राधा कृष्ण की लीलाओं का वर्णन मिलता है और इसमें जो है श्रृंगार रस की प्रधानता होती है, ठीक है। तो इस तरीके से ये कुछ बातें हो गई, प्रैक्टिस सेट हो गई जिसमें टोटल 25 क्वेश्चन थे ग्रामीण विकास के, उसका मैंने डिस्कशन किया। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और आज का वीडियो पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी का नेक्स्ट पार्ट लेकर प्रैक्टिस सेट नंबर 11। तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार, बाय बाय, राम राम।